Hi guys, welcome back to Unexplored Literature. इस वीडियो के अंदर हम डिस्कस करेंगे Odyssey का पार्ट सेकेंड। I hope आपने पार्ट फर्स्ट को देख लिया होगा, उसमें कोई डाउट है तो वो भी आप पूछ सकते हैं, I will cover that. Alright, so without wasting much of your time let's start the part second. अभी तक कहानी ये है कि एक ओडिसियस नाम का ग्रीक हीरो है और वो यहाँ वहाँ भटक रहा है ट्रोजन वॉर से आने के बाद, और वो अपने किंगडम पे नहीं पहुंच पा रहा है। तो उसने क्या-क्या प्रॉब्लम्स का यहाँ पे सामना किया और कैसे वो अपने किंगडम पहुंचा, उन सारी स्टोरीज को फ्रेम किया गया है 24 बुक्स के अंदर बाय होमर। तो इसके अंदर हमें यही जानने को मिलता है कि उसका जर्नी कैसा था और उन्होंने क्या-क्या प्रॉब्लम्स फेस किया। तो हमने बुक 10 तक कवर कर लिया है, अब आगे की जो, अ, बुक 18 तक है उसको हम इस वीडियो में कवर करेंगे, बचा हुआ नेक्स्ट वीडियो के अंदर। तो बुक 10 तक हमने ये बात जानी कि वो एक यहाँ पर ऐसी जगह पे फंस गए थे जहाँ के लोग बहुत, बहुत बड़े-बड़े से अगली कैनिबलिस्टिक थे। तो अब इनको खतरा महसूस होता है तो फिर ये जैसे तैसे भागते हैं वहाँ से। Then is कि उनके बहुत सारे जो साथी थे वो मारे जाते हैं, उनको खा लिया जाता है। तो जैसे ही वहाँ से फिर ये भागते हैं, फिर वो एक ऐसे आइलैंड पे पहुंच जाते हैं जहाँ से पूरी स्टोरी का क्लाइमेक्स बनता है। तो यहाँ पे हम बुक इलेवेंथ को डिस्कस करने वाले हैं, the book of dead. Homer यहाँ पे बताते हैं कि अब इन्होंने जो ओडिसियस है वो पहुंच चुके हैं लैंड ऑफ सिमेरियंस में, और वो फिर एक जो रिवर बैंक है उसके किनारे किनारे चलते हैं। जो उस इंचेंट्रेस ने उनको बताया होता है वो उसी जगह पहुंच जाते हैं। उसके बाद क्या होता है, वो उसके इंस्ट्रक्शंस को सारा ऐसा फॉलो करते हुए बड़ा सा गड्ढा खोदता है और अपने जो सारे, अ, उसके साथी थे उनको ऐसा दफनाता है वहाँ पे और प्रेयर्स ऑफर करता है, क्योंकि वो बहुत सारे वहाँ पे मर गए थे। तो इन्होंने यहाँ पे सबको वादा किया था, भाई तुम्हारा जो डेड बॉडी है मैं उसको अच्छे से क्रिमिनेट करूंगा। Then is ironically जो पहला सोल उसके सामने अपीयर होता है वो होता है एल्फेनोर का। तो ओडिसियस हैं वो प्रॉमिस करते हैं एल्फेनोर को कि भाई मैं तेरा ना बहुत अच्छे से बरियल करूंगा जैसे ही मैं सिर्स के लैंड पे पहुंच जाऊंगा, और वो इन्होंने किया भी। फिर जो दूसरा सोल आता है वो आता है एंटीसीलिया का, जो होती है ओडिसियस की मदर। ओडिसियस अपनी मदर को देख के बहुत ज्यादा दुखी और शॉक्ड होता है और बहुत ही अनएक्सपेक्टेड सा ये मीटिंग था उनका। फिर वो टायरेसिस से भी मिलता है और उनकी प्रोफेसीज के बारे में हमें यहाँ पे कुछ पता चलता है। तो टायरेसिस कौन है? टायरेसिस एक ग्रेट प्रॉफिट है। हमने इसका नाम सुना था इडिपस वाला जो भी टेक्स्ट था उसके अंदर सोफोक्लिस ने जो लिखा है, जहाँ पे वो भविष्यवाणी करता रहता है कि भाई अभी ये होगा, अभी जो इडिपस है वो क्या करने वाला है, उसके फादर की डेथ होगी, तो वो सारी चीज़ें जो हैं उनकी भविष्यवाणी किसने की थी? टायरेसिस ने। तो उसका यहाँ पे रेफरेंस दिया गया है। तो टायरेसिस है जो उसको पता है कि एडेसिस एक छोटा सा और इजी सा तरीका ढूंढ रहा है ताकि वो इथाका वापस जा सके जो कि उसका किंगडम है। जो टायरेसिस है वो वार्न करते हैं ओडिसियस को कि यार देख माफी तो तुझे नहीं मिलेगी, जो पोसीडन है उसके बेटे को तूने अंधा किया है, जो कि कौन थे? पॉलीफेमस। लेकिन वो बोलते हैं कि जैसे तैसे तुम पहुंच ही जाओगे इथाका, लेकिन बहुत ज़्यादा तुम्हें डिफिकल्टीज का सामना करना पड़ेगा। पेंटीसीलिया के बारे में हम ऑलरेडी जानते हैं कि वो ओडिसियस की मदर है और वो उनको फेनेलोप के दुख के बारे में बताती है कि भाई देखो तेरे वेट में कितना ऐसा पेशेंस रख ही लिया है अब उसने, लेकिन वो बहुत दुखी हुई है तुम्हारी एब्सेंस में। फिर आती है book number twelfth, Scylla and Charybdis. यहाँ पे जब हॉल्स ऑफ हेट से जो ओडिसियस है वो वापस आता है तो वो अपना प्रॉमिस रखता है एल्फेनोर के लिए। एल्फेनोर कौन है? उसका एक कॉमरेड, और उसको वो प्रॉपर बरियल देता है क्योंकि उसकी डेथ हो जाती है। तो वो बताता है सर को आके कि भाई क्या क्या मेरा एडवेंचर रहा, कैसे मैं हॉल ऑफ हेट्स गया। तो सिक जो कि एक कौन है, एन्चेंटर है, वो बताती है, जो भविष्यवाणी करती है, तो बताती है कि आगे देख तेरे रास्ते में ये प्रॉब्लम्स आने वाली है, तेरा जो नेक्स्ट एनकाउंटर होगा वो सिरेंस के साथ होगा। और वो उसको प्रॉपर ऐसा इंस्ट्रक्शंस भी देती है कि तू उनकी टेम्पटेशन से ना बच जाइयो। और उसके बाद तुम्हें जो सबसे ज़्यादा डेंजरस हैं स्काइला और चार्बिडिस, उनको फेस करना होगा। अगर आप इनसे पास कर लेते हैं safely, then you will reach the land of Hyperion. Tiresias की तरह सिक भी उन्हें बोलती है कि भाई देख इस जो कैटल ऑफ हाइपेरियन है ना, इसको तो छेड़ियो ही मत, इसको तो हार्म करने का तुझे सोचना ही नहीं है। तो अब हम देखते हैं कैसे उन्होंने बात बताया सारा। जो स्काइला और कैबिडिस हैं वो कौन है? ये दो इमॉर्टेबल और इरिसिस्टेबल मॉन्स्टर्स हैं जो कि फेस करेंगे ओडिसियस को। तो अब ओडिसियस को इनसे लड़ना था। उसके बाद वो पहुंचने वाला है लैंड ऑफ हाइपेरियन। हाइपेरियन क्या है? हाइपेरियन एक इमॉर्टल कैटल है जो कि बहुत हैंडसम, फैट, स्ट्रेट हॉर्न्ड है। तो उससे फिर जब लड़ेगा ये हमारा ओडिसियस, तब जाके वो अपने अगले पड़ाव पर पहुंचेगा। तो the next is book number 13, that is Odysseus lands in Ithaca. तो ये बुक थोड़ा सा स्लो चलेगी और रिस्टोरेशन की बात करेगी कि कैसे ओडिसियस को अपनी जो राजगद्दी है वो वापस मिली। तो जैसा कि किंग एलिनस ने प्रॉमिस कर रखा था ओडिसियस को कि भैया मैं आपको भेजूंगा दोबारा इथाका, तो बहुत सारे गिफ्ट्स के साथ उसको रवाना कर देता है। कुछ सेलर्स की हेल्प से ये इथाका पहुंचता है। तो वहां पे जाके जब वो देखता है तो जो एथीन है गॉड, उन्होंने क्या कर रखा था, सारा धुंधला धुंधला कर रखा था उसके नेटिव लैंड को, ताकि वो ऐसा रिकॉग्नाइज ना कर पाए अपनी जो जगह है, अपना किंगडम है उसको। और अपने आप भी जो एथेन है वो बन के आ गई एक शेपर्ड जो कि होता है भेड़ चराने वाला, ताकि फिर वो जाए इसके पास, ओडिसियस के पास, और पूछे कि भाई हाँ भाई कौन है तू, कहाँ से आया है। मैं आपको थोड़ा सा पिछली स्टोरी बता देती हूँ क्या हुआ था एक्चुअली। जो ओडिसियस है उसकी वाइफ है फेनेलोप। अब जब ये नहीं था यहाँ पे बहुत सारे सालों के लिए, तो बहुत सारे सूटर्स आए उसके लिए, क्योंकि वो बहुत ही एक यंग सी ब्यूटीफुल सी विमेन है। बहुत सारे लोग आके वहाँ पे ट्राई कर रहे हैं उस पर कि भाई आपके तो हस्बैंड है नहीं यहाँ पे, आप हमसे शादी कर लीजिए, इस टाइप से कुछ चल रहा है। तो अब क्या होता है, जो ये है एथिन, वो एडवाइस करती है ओडिसियस को कि भैया देखो अपना जो ट्रेजर है, जो तुम्हारे पास जो भी गिफ्ट्स विफ्ट्स हैं, इनको तो तुम रख लो साइड में, और पहली बात तो किसी को तुम बताना मत कि तुम वापस आ चुके हो, क्योंकि तुम इस कंडीशन में नहीं हो कि अभी तुम सबको फेस कर सको।
तो अब ओडिसिस है जो वो अभी तक भी कन्विंस नहीं था कि भाई मैं पहुंच गया नहीं पहुंच गया, ये भी कुछ भ्रम चल रहा है, क्योंकि वो इतना घूम चुका था, कभी किसी लैंड पे, कभी किसी पे, कभी किसी से लड़ना, कभी कुछ कभी कुछ, तो वो बिल्कुल ऐसा पागल हो चुका है बाद में। तो वहाँ पे जब वो पहुंचा इथाका, तो फिर एथीना है जो वो सारे मिस्ट को हटा देती है और इथाका उसको जो प्रॉपर तरीके से दिखता है, तो ओडिसिस बहुत खुश हो जाता है कि ओ मेरी धरती। तो वो ऐसा मिट्टी को उठाता है और ऐसे किस करने लगता है मिट्टी पे और थैंक्स ऑफर करता है एथीना को। एथीना और ओडिसिस बैठते हैं और एक प्लान बनाते हैं कि हमें कैसे ये जो सूटर्स हैं वो उनको भगाना है और कैसे हम अपने किंगडम को वापस लेंगे। आती है बुक नंबर 14, यूमेस इन ओडिसिस। अब जो एथीना है वो एडवाइस करती है ओडिसिस को कि देखो यहाँ पे एक तुम्हारा फेथफुल सा स्वाइन हर्ड है, यूमेस, तुम इसके साथ रह लो। स्वाइन हर्ड बोले तो जो पिग का पालन करते हैं, ठीक है, जो रेज करते हैं पिग्स को, उनको बोलते हैं स्वाइन हर्ड। तो अब ये ऐसा पूरा बेगर का रूप धारण करके ओडिसिस पहुंचता है इसके पास और ये इसका बहुत अच्छे से वेलकम करता है और अपनी लॉयलिटी शो करता है towards his master that is Odysseus. और बिल्कुल वो डीप होती है, ऐसा कुछ फेक चीज़ें नहीं होती उसके अंदर, ठीक है। तो फिर इसको ओडिसिस को पता चलता है कि भाई मेरे जो ऐसा किंगडम के लोग हैं मेरे से कितना प्यार करते हैं और मैं कितना चाहता हूँ लोगों का। ये जो राजा का अपना वेश बदल के आना, इस सारी चीज़ों का यूज़ किया है होमर ने एक ड्रामेटिक डिवाइस के तौर पे, और आयरनी दिखाई गई है सिचुएशन की कि कैसे वो एक महल में रहता था and now after twenty years he is here, जो अपने सर्वेंट के वो इक्वल बैठा है यहाँ पे। और फिर यहाँ पे एक जो ह्यूमनिस्टिक कॉन्सेप्ट होता है ऑर्डर ऑफ सोसाइटी का, कि भाई ये एक आदमी ऊंचे दर्जे पे है, वो राजा है, वो रंक है, तो वो जो सारा एक ये है सोशल ऑर्डर, उसको थोड़ा सा काउंटर करने की कोशिश की है यहाँ पे होमर ने। भाई जो ये स्वाइन हर्ड है ये कितने लोअर सेक्शन ऑफ सोसाइटी से आता है, लेकिन स्टिल वो किस तरीके से हेल्प करता है इसकी ओडिसिस की, तो वो सारा जो एक सोशल हायरार्की है उसके ऊपर ही इन्होंने पूरा अपना क्रिटिक है जो दिया है बुक नंबर 14 के अंदर। फिर हमारी बुक 15 में बताया गया है रिटर्न ऑफ टेलिकमिस। टेलिकमिस इसका ओडिसिस का ही लड़का है और ये जो बुक 15 है इसको तीन सेक्शन में डिवाइड किया गया है। पहला तो टेलिकमिस का journey from Sparta to Pylos, दूसरा है उस स्वाइन हर्ड की कहानी, and then is the safe return of Telemachus to Ithaca. तो यहाँ पे बताया गया है कि जो एथीना है वो पहुंचती है स्पार्टा और एडवाइस करती है टेलिकमिस को कि आपको जल्दी से अपने घर पहुंचना चाहिए और अपनी मदर को प्रोटेक्ट करना चाहिए, क्योंकि बहुत सारे सूटर्स वहाँ पे आ रहे थे और उन्होंने बहुत सारे जाल भी बिछा रखे थे ताकि वो टेलिकमिस को मार सके।
तो एथीना है जो एडवाइस करती है कि देखो तुम सीधे मुंह उनसे मत लगना ऐसे, और अच्छे से तुम्हें अपना पूरा स्ट्रेटेजिकली प्लान करना है कि how you have to face them. तो टेलिकमस बोलते हैं मेनेलस को, जो कि है किंग ऑफ स्पार्टा, कि देखो भैया मेरे को जाना पड़ेगा मेरे किंगडम में वापस, क्योंकि ऐसा मेरे को अपने किंगडम को आते हुए हेलेन ने काफ़ी सारे इनको गिफ्ट भी दिए, तो ये सारे गिफ्ट विफ्ट लेके वापस आते हैं और हेलेन इनको एक एम्ब्रॉयडर्ड गाउन भी देती है कि भैया जब तुम्हारी शादी हो ना तो अपनी वाइफ को तुम ये दे देना मेरी तरफ से एज अ गिफ्ट।
को प्रोटेक्ट करना है।
फिर आती है बुक नंबर 16, जिसमें बताया गया है कि कैसे जो ऑडिसिस है वो अपने बेटे से मिले। तो टेलिकमस जैसे ही स्पार्टा से वापस आते हैं तो वो यूनिमस से मिलते हैं और फिर इनका ऐसे ही एक क्लोज रिलेशनशिप दिखाया गया है कि कैसे जो प्रिंस हैं वो एक स्विनहार्ड से मिलते हैं, कैसे उनसे बात करते हैं। फिर यहाँ पे जो टेलिकमस हैं वो जानना चाहते हैं अपने पैलेस के बारे में कि कहीं उनकी जो मदर है उनकी दोबारा शादी तो नहीं हो गई, क्योंकि बहुत सारे स्यूटर्स थे उनके पीछे। तो यहाँ पे जो टेलिकमस हैं उनको बताया जाता है कि भाई नहीं, ऐसा कुछ नहीं है, बल्कि she has faced a lot and now you should take charge of her. और वो ये भी बोलते हैं कि भाई मेरे पास एक बेगर है यहाँ पे आदमी और तुम उसका भी ध्यान रख लो। अब टेलिकमस को नहीं पता था ये ऑडिसिस है, ना ही यूनिमस को पता है कि भाई ये किंग ऑफ इथाका है ऑडिसिस। तो टेलिकमस बोलता है कि यार देखो अभी इतना मेरे घर में ही कुछ कुछ चल रहा है तो मैं इनको तो नहीं ले जा सकता वहाँ पे, बट हाँ ठीक है तुम्हारे ऊपर प्रेशर हम नहीं पड़ने देंगे, हम इसके लिए खाना और कपड़े ऐसा भिजवा देंगे ताकि आपके ऊपर कोई भी बर्डन ना आए। यहाँ पे ऑडिसिस सोचते हैं कि यार कितना ही सीरियस सिचुएशन चल रहा है घर पे कि मेरा बेटा मुझे खुद घर नहीं ले जा सकता। तो इस तरीके से वो सारा यहाँ पे सिचुएशन दिखाया गया है कि how the house is infested by our enemies, मतलब कि, कि मेरे घर में मेरे सारे एनिमीज बैठे हैं और मैं खुद वहाँ पर नहीं जा सकता। फिर जो टेलिकमस है वो यूमेस को बोलते हैं कि भाई तुम जाओ पैलेस में और मेरी जो मदर है उनको बता दो कि मैं वापस आ गया हूँ, किसी और को नहीं पता चलना चाहिए, ताकि जो मेरी मदर है वो लेरेट्स को मैसेज पहुंचा दे। लेरेट्स कौन है? फादर ऑफ ऑडिसिस, कि उनको मैसेज पहुंचा दे ताकि हम इन सबसे लड़ने में सक्षम रहें, वो हमारी हेल्प कर सके। तभी क्या होता है कि जो एथेना है वो आ जाती है, वो टेलिकमस को नहीं दिखती है, बस ऑडिसिस को दिखती है। वो ऑडिसिस को बोलती है कि सब बाहर आ जाओ। तो बाहर जाते हैं तो उसे बोलती है कि ये टाइम है, सही समय है ये बिल्कुल, तुम अपने बेटे को बता दो तुम्हारी रियल आइडेंटिटी। जैसे ही वो उसको टच करती है वो एक बैगर से ऑडिसिस के रूप में ऐसा चेंज हो जाता है। पहले तो टेलिकमस को बहुत ज़्यादा डाउट होता है कि भाई ये कैसे हो गया, अभी तो एक बैगर था यहाँ पे, ये कैसे चेंज हो सकता है। तो ऑडिसिस जैसे तैसे उनको समझाने की कोशिश करते हैं कि भैया मैं नहीं हूँ इसके पीछे, इसके पीछे है एथेना जिसने ये सारा मैजिक किया है, हु हैज़ चेंज्ड मी। तो एट लास्ट जो टेलिकमस है वो समझ जाते हैं और ऐसा उनको पूरा हक कर लेते हैं अपने फादर को और रोने लग जाते हैं। तो पूरे सिचुएशन को यहाँ पे बताया गया है कि जो ग्रीक्स हैं Were not ashamed of displaying elemental emotion. यहाँ पे एक बहुत ही इंपॉर्टेंट हमें इमोशन के बारे में बताया गया है कि जो हम देख सोचते हैं ना कि भाई राजा तो बहुत ही ताकतवर होते हैं, उनका विल्योर, उनका ग्लोरी, ये सब, लेकिन जो ये थे ग्रीक्स वो अपने इमोशंस को छुपाते नहीं थे। ये बात यहाँ पे हाईलाइट की गई है बाय टेलिकमस जब वो रोने लग जाते हैं अपने फादर को देखकर। जैसे ही फेनेलोप के पास ये खबर जाती है टेलिकमस के आने की, तो उनके सूटर्स को भी पता चल जाता है। अब वो इस मोमेंट पे इतना गुस्से और मतलब ऐसा डिसअपॉइंटेड होते हैं कि यार नहीं मरवा पाए इसको, ये फाइनली आ ही रहा है वापस। तो यहाँ पे फिर जो ये हमारी फेनेलोप है ये बहुत ही ऐसे डांटते हुए भी बोलती है अपने सूटर्स को कि यार तुम कैसे से लोग हो, तुम कितने इविल लोग हो। तो इस तरीके से पूरा सीन चल रहा है कि इनके घर पे कब्जा करके बैठे हैं ये पूरे। एथेना बाद में ओडिसियस को फिर से एक बैगर बना देती है ताकि यूनिमस को ना पता चले कि इन ऐसा बाप बेटे के बीच में क्या हुआ है। तो इस बुक के अंदर बहुत ही इंटरेस्टिंग सा स्टडी किया गया है इंटरप्ले ऑफ अपीयरेंस और रियलिटी का, जो कि होमर ने बहुत अच्छे से हाईलाइट करके दिखाया है कैसे वो बैगर से फिर अपने रियल रूप में आ रहा है, फिर दोबारा से बैगर बन रहा है, तो वो सारी चीज़ें। देन इज बुक नंबर 17। तो इसमें बताया गया है कि टेलिकमस जैसे कि उसके फादर ने इंस्ट्रक्ट किया था अपने पैलेस जाता है, सबसे मिलता है, फिर फेनेलोप उसको ऐसा मिलती है तो उससे बात करता है वो अपनी मदर से और बताता है कि वो इनसे मिला, कैसे रही उसकी मीटिंग्स। फिर वो बताता है थियोक्लिमिस के बारे में। यहाँ पे जो ये थियोक्लिमिस है वो प्रोफेसी करता है कि ओडिसियस भैया इथाका के अंदर ही है, लेकिन जो फेनेलोप है उसने इतने सारे र्यूमर सुन लिए थे 20 साल से कि वो अब किसी पे विश्वास नहीं कर रही है, वो इसको सीरियस नहीं लेती है। और बस फिर वो ऐसा ये सारा सीन शिफ्ट हो जाता है उसके सूटर्स पे कि कैसे वो कब्जा करके बैठे हैं उनके घर पे। इन द मीन टाइम जो ओडिसियस और यूनिमस है वो जाते हैं पैलेस की तरफ। ऑन द वे उनको बहुत सारे जो लोग हैं उनका ऐसे मजाक उड़ाते हैं। फिर वो मेलेंथियस से मिलते हैं जो कि सबको मीट सप्लाई करता है। तो जैसे ही ओडिसियस महल की तरफ पहुंचते हैं तो उनका एक डॉग होता है एरेगस नाम का, बहुत ही सिक और नेग्लेक्टेड सा डॉग। वो देखते ही अपने मास्टर को पहचान जाता है, लेकिन वो खुशी के मारे मर जाता है तभी, क्योंकि वो अपने मास्टर की आइडेंटिटी को ऐसा रिवील करके उनको बिट्रे नहीं करना चाहता था। तो अब जैसा कि ओडिसियस को पूरा इंस्ट्रक्शंस दिए थे एथेना ने, वो ऐसा मांगता मांगता बेगिंग करता करता जाता है सभी सूटर्स के पास ताकि वो सबको क्लोजली देख सके। तो जो कोई भी सूटर है उसको खाना नहीं देता है, सिर्फ एक देता है जो कि होता है इंटेनियस, और वो भी बड़े गुस्से से उसको इंसल्टिंग ऐसा वर्ड्स बोल के तब खाना देता है। तो यहाँ पे जब ये पूरा असॉल्ट देख रहा होता है टेलिकमस, उसकी आंखों में आंसू आ जाते हैं और फेनेलोप भी ऐसा प्रे करती है अपोलो से, प्लीज भगवान इस एंटोनियस को मार दो आप। फिर वो ऑर्डर करती है यूनिमस को कि भैया इस बैगर को घर के अंदर ले आओ, मैं इसकी स्टोरी सुनना चाहती हूँ कि कैसे इसके पास खाने के लिए खाना भी नहीं है। तो यूनिमस को ओडिसियस बोलता है कि भाई इनको बोल दो फेनेलोप को जाके कि अभी मैं तो नहीं आ सकता, सनसेट के बाद मैं आने की कोशिश करूंगा आपके पास, then we will talk about it. Then is book number 18, the beggar in the palace.
तो यहाँ पे क्या होता है कि जैसे वो थ्रेशोल्ड पे बैठे होते हैं, थ्रेशोल्ड होता है ये दहलीज घर का, तो जब ये दहलीज पे बैठे होते हैं ओडिसियस एक बैगर का रूप बना के, तो उनके असली वाले बैगर से लड़ाई हो जाती है। जो सूटर्स होते हैं वो तो बड़ा मज़ा लेते हैं इस लड़ाई का, लेकिन फाइनली फेनेलोप इसमें इंटरवीन करती है और बोलती है कि आज कोई आदमी मेरे घर पे आया है and how can we just like, uh, not treat them properly, कि हमें इतना होता हॉस्पिटैलिटी रखना चाहिए, मेरा इतना अच्छा घ-, ऐसा हमारा घर है, इतना अच्छा हमारा किंगडम है कि हम सबको हॉस्पिटैलिटी दिखाते हैं, चाहे कोई छोटा हो चाहे कोई बड़ा हो, and this beggar should not be treated like that. आगे के सीन्स में यही बताया गया है कि कैसे जो ओडिसियस है वो बड़े ध्यान से सारा टर्मोइल वहाँ देख रहे होते हैं कि भाई क्या चल रहा है मेरे घर में, ये लोग कैसे आगे बैठे हैं, कितना प्लंडर इन्होंने कर रखा है और ख़ुद के ही घर में उनको कितना इंसल्ट बियर करना पड़ता है। तो इस बुक के अंदर यही सारी चीज़ें बताई गई हैं कि कितना क्योस फैला हुआ है उस पैलेस के अंदर। तो this was all about book number 18। इसी के साथ हमारा ये जो पूरा डिस्कशन था वो कंप्लीट होता है। आई होप आपको समझ आया होगा। कोई क्वेश्चन है उसे आप पूछ सकते हैं। इस वीडियो के अंदर सिर्फ इतना ही। आगे का जो बुक्स है वो हम नेक्स्ट वीडियो के अंदर कवर करेंगे।
और इस वीडियो का लाइक टारगेट है 500 लाइक्स। अगर आप वो कंप्लीट करा देते हैं तब मैं पार्ट थर्ड अपलोड करूंगी, तो जल्दी जल्दी करवा दीजिएगा। Also we are close to 4000 subscribers, तो वो भी जल्दी करवा दो। All right, so I meet in the next video. Till then take care, stay happy, stay healthy.